नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। और आज का सबसे बड़ा सवाल यही है कि आज किस पार्टी को मिलेगी जीत और किस पार्टी को करना पड़ेगा हार का सामना। सवाल सबसे बड़ा ये भी है कि Rajasthan, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, तेलंगाना में किस पार्टी की बनने जा रही है सरकार। सुबह के आठ बज चुके हैं और मतगणना की भी शुरुआत हो चुकी है। धीरे धीरे रुझान सामने आएंगे और कुछ ही घंटों में ही नतीजे लगभग सामने आ जाएंगे। तो बस कुछ घंटों का इंतजार, उसके बाद हो जाएगा साफ कि किस पार्टी की बनने जा रही है सरकार। Rajasthan, Chhattisgarh, Madhya Pradesh और तेलंगाना में किसकी सरकार बनेगी आपको बताएंगे, नतीजों पर पल पल की अपडेट भी देंगे। पर फिलहाल चर्चा करते हैं कि आज क्या होगा और चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आज क्या कुछ होगा सर?
देखिए, आज तीन चार चीजें होने वाली है। रिजल्ट तो आएगा ही, लेकिन रिजल्ट के अलावा भी एक बार फिर से टेलीविजन चैनल, मीडिया, सर्वे एजेंसियां और एग्जिट पोल वालों की टेस्ट, उनकी परीक्षा कि वो कितना ये माहौल बना देते हैं।
जी।
पिछले जब से एग्जिट पोल के बाद से पिछले दो दिन तक पॉलिटिकल गहमा गहमी इतनी, कौन कहां जा रहा है, किससे बात हो रहा है, क्या, अब बस काउंटिंग शुरू और रियल रिजल्ट्स आने शुरू हो जाएंगे। तो पहली चीज उसकी टेस्टिंग होगी। दूसरी चीज, राहुल गांधी के स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स का आज टेस्ट है। रिजल्ट बताएगा कि राहुल गांधी जो बातें कर रहे हैं, कह रहे हैं, वो लोगों के गले उतर रही है या नहीं उतर रही।
जी।
क्योंकि जो वो प्रॉमिस कर रहे हैं और जिस स्कूल से उन्होंने ये सीखा है वो केजरीवाल स्कूल ऑफ पॉलिटिक्स, ये फ्री वो फ्री, ये फ्री ये फ्री, उसके रिजल्ट्स क्या होते हैं? उसके रिजल्ट्स जो दिल्ली में रिजल्ट आता है, जो पंजाब में रिजल्ट आया, वन साइडेड। और अगर ये हासिल आप नहीं कर पाते हैं इन राज्यों में, तो इसका मतलब है कि राहुल गांधी को अपनी स्ट्रेटजी 2024 में बदलनी होगी। नंबर टू। नंबर थ्री, ये भारतीय जनता पार्टी के लिए भी परीक्षा है कि हर बार हर राज्य में भी भाई 2024 में प्रधानमंत्री बनेंगे नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी के चेहरे पे आप चुनाव लड़ेंगे, वो अलग खेल है। लेकिन क्या राज्यों में ये बार बार ये सवाल उठता है, लेकिन ये सवाल it must be dealt once and for all कि क्या हर राज्य में जो चुनाव होंगे उसमें प्रधानमंत्री मोदी को ही आगे करके चुनाव लड़ा जाए और उसमें बीजेपी को सफलता मिलती है या नहीं।
जी।
ये तीसरा सवाल जिसका आज आंसर चुनाव के नतीजे पूरे हो जाएंगे तब। और चौथा कि क्या हिंदुस्तान का जो वोटर है वो रिवाजों से अलग हो गया? जैसा Madhya Pradesh है या फिर Chhattisgarh है, ये पलटा पलटी पिछले बार पलट गया था। Madhya Pradesh में कांग्रेस पार्टी जीत गई थी। वो कांग्रेस पार्टी की मूर्खता थी कि उन्होंने अपनी पार्टी को तोड़वा करके बीजेपी की फिर सरकार बनवा दी। लेकिन ये जो फटीगनेस है
जी,
उसका भी टेस्ट होगा, जनता के भी चॉइसेस के ऊपर उसका टेस्ट लिया जाएगा, भाई क्या है। तो ये चार मुख्य सवाल है जिसका आज आंसर मिलना है। इमटेरियल है, कौन जीतेगा कौन हारेगा, बीजेपी कितने राज्यों में जीती, कांग्रेस कितने राज्यों में जीती, ये बड़े सवाल नहीं है।
लेकिन बार बार एक सवाल है जो बार बार उठता है कि ये जो चुनाव अभी हुए हैं विधानसभा के, वो सेमीफाइनल है 2024 का। इस जीत और हार से इसका पूरा इम्पैक्ट 2024 के चुनाव में कितना पड़ेगा?
जीरो, जीरो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जिस बहुमत से Rajasthan में पिछली बार 2018 के चुनाव में गहलोत साहब और कांग्रेस पार्टी जीती, उस हिसाब से क्या होना चाहिए था? अगर उसका इंपैक्ट है तो इंपैक्ट क्या होना चाहिए था? कुछ सीटें आती, आप बहुमत में हैं, आपके आसपास वोट जो है वो बीजेपी भी लेकर के आई है, तो सीटों में बंटवारा होता, कम से कम 50-50 होता।
जी।
Rajasthan में कांग्रेस पार्टी की सरकार बनी 2018 में, कांग्रेस पार्टी चुनाव जीत गई, ठीक जैसे उन 2023 में अभी चुनाव हो रहा है, लेकिन सीटें लोकसभा में वो एक भी जीत नहीं पाई।
हम्म।
प्लेन। जो लोग ये कह रहे हैं कि भाई इसका इंपैक्ट उसका बेकार की बातें हैं। Madhya Pradesh, Madhya Pradesh में 2018 में जब चुनाव हुए थे तो कांग्रेस पार्टी जीती, कमलनाथ मुख्यमंत्री बने, वो तो सिंधिया साहब टूट के इधर आ गए तो वहां पे बीजेपी की सरकार आ गई। लेकिन दो हज़ार चौबीस, अ, 2019 के चुनाव में क्या हुआ? सिर्फ अपनी कंस्टिट्यूएंसी जो है छिंदवाड़ा, वो कमलनाथ वो बचा पाए, बाकी एक भी सीट जो है वो इधर नहीं आया। तो आप किस चीज की बात कर रहे हो? आप ये जो लोग सेमीफाइनल है, सेमीफाइनल है, सेमीफाइनल है, इससे बहुत सारी चीजें हो जाएगी, वो हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, बेकार की चीजें हैं। और ये थ्योरी खास करके ये जो लेफ्ट लिबरल कबाल, ये कांग्रेस के पेरोल पे चलने वाले पत्रकार हैं, वो इस चीज को कर रहे हैं।
और ये जो रिजॉर्ट पॉलिटिक्स की फिर से जो सुगबुगाहट हो रही है कि सभी को बुला लिया गया है, नतीजों के तुरंत बाद कुछ भोपाल में किसी को बुलाया गया है, किसी को अलग-अलग जगहों पे, ये क्या चल रहा है?
देखिए, ये रिजॉर्ट पॉलिटिक्स तब होता है जब पॉलिटिकल पार्टीज को ये डर लगता है कि हमारी स्थिति बहुत ही वल्नरेबल है, हमारे आंकड़े, हमारे पास जो है विधायक जो है बिल्कुल टच एंड गो के सिचुएशन में है, पांच दस इधर से उधर चले गए तो हमारा खेल खराब हो सकता है। तो वो क्या करते हैं, सबके ऊपर अविश्वास और उनको हटा लो उनको, अरे भाई जो जाने वाला होगा आप कितने भी रिसोर्ट में रख लो, उसको सिंगापुर भेज दो, उसको कहीं भी भेज दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वापस आकर के वो जाएगा ही, जाने वाले को कौन रोक सकता है।
जी, जाने वाले को कौन रोक सकता।
तो ये उस पार्टी के अंदर व्याप्त जो झिझक है उनका, उनका जो अंडर कॉन्फिडेंस है, वो कमजोरी को वो दर्शाता है। और इसलिए ये जो रिजॉर्ट पॉलिटिक्स, और भी एग्जिट पोल के बाद
हम्म।
मैंने आप इतने डरे हुए हो जनता के फैसले से, भाई एक चुनाव हारे जीते क्या फर्क, भाई पिछली बार कांग्रेस पार्टी जीत गई, Rajasthan में इनकी सरकार बन गई, Chhattisgarh में, फिर तो आप चुनाव में आ गए, कौन सा फर्क पड़ गया बीजेपी कांग्रेस पार्टी को? कांग्रेस पार्टी इतने सारे चुनाव जीती 2019 के चुनाव से पहले, क्या फर्क पड़ा? कांग्रेस पार्टी की सरकार बन गई, सीट बढ़ गया, राहुल गांधी एक नेशनल लीडर बन गए, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये डेमोक्रेसी है, चुनाव आएंगे जाएंगे, कोई जीतेगा कोई हारेगा। लेकिन जब हम इन चुनाव की बात करते हैं तो जो मूल, जो मुख्य जो चार पांच सवाल हैं जो फ्यूचर के पॉलिटिक्स को अफेक्ट करेगा, उसके सवालों का जवाब जनता की राय से, जनता के वोट से लेनी चाहिए।
जी।
और अभी तो शुरुआत हुई है, आठ बजे से शुरुआत है काउंटिंग की। और मैं आपको बता दूं, इधर उधर मत जाइएगा, Capital TV देखिएगा। Capital TV पे आपको हर किस किस टीवी चैनल पे क्या चल रहा है एक जगह जानकारी भी मिलेगी। और अभी मैं देख रहा हूं कि कुछ लोग अभी से ही काउंटिंग स्टार्ट चालू कर दिए। कैसा लग रहा है कि बस सात बजे से चुनाव हुआ और बहुत सारे जो टेलीविजन चैनल्स जो हैं वो शुरुआत में टीआरपी के लिए कि भाई सबसे पहले सबसे तेज रिजल्ट हम दिखा रहे हैं, उसके चक्कर में वो गड़बड़ गए और उसके बाद पहले बढ़ा देंगे, फिर धीरे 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 उसको एडजस्ट करते हैं।
जी जी। उसके बाद सीट्स डाउन कर दे।
और उसमें क्या होता है, लोग, बहुत सारे लोगों को माने फॉल्स उनको जो है वो लग, लगने लगता है कि भाई ये हो गया था, शुरू में जीत गए। पहले एक घंटे में सिर्फ और सिर्फ जो पोस्टल बैलेट्स हैं उसकी काउंटिंग के रिजल्ट आएंगे, इसलिए नौ बजे तक
जी।
ये जो चल रहा है टिकर के अंदर और टेलीविजन चैनलों के ऊपर, उस पर यकीन करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। जब ओरिजिनल काउंटिंग शुरू होगा वापस आप Capital TV पे आइए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद।
तो बस कुछ घंटों का कीजिए इंतजार, रिजल्ट्स होंगे आपके सामने। हर राज्यों के चुनावी नतीजे आपको बताएंगे, कहां कौन पार्टी कितनी सीट से आगे है, किस पार्टी की कितनी सीटें आ रही है, कौन-कौन अपनी सीट से हार रहा है, सब कुछ बताएंगे। जीत का जश्न भी दिखाएंगे। तो देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।